EMRS 2023 की भर्ती में बच्चों का सिलेक्शन हो चुका है। बस एक जिज्ञासा है कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सही से हो जाए तो उसमें कौन से डॉक्यूमेंट लेकर जाएँ, कब जाना है, कहाँ पे जाना है। तो बेटा जो हॉस्टल वार्डन के मेल कैंडिडेट है उनको लेकर तो सूचना आ चुकी है, फीमेल की सूचना अभी हमें नहीं मिली है, हो सकता है आ गई हो। सूचना आपको ईमेल पे मिल रही है और बात हॉस्टल वार्डन की नहीं है। आप किसी भी कैटेगरी में हो, किसी भी एग्ज़ाम में हो, आपकी सूचनाएँ धीरे धीरे आजकल ऐसे एक एक दिन में आ जाएँगी। डॉक्यूमेंट का प्रोसीजर तो बेटा सबका सेम ही रहेगा, क्योंकि EMRS करवा रहा है तो DV बेटा आप ये समझ लीजिए, इससे आप किसी भी एग्ज़ाम में हो, JSA में, टीजी, Teaching में या हॉस्टल वार्डन में, आपको ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन समझ में आ जाएगा। क्या है देखिए, इन्होंने बोला एक तो ओरिजिनल आपको डॉक्यूमेंट लेके जाने हैं, एक फोटोकॉपी के दो सेट लेके जाने हैं। दो सेट वो सेल्फ अटेस्टेड होने चाहिए। अगर सेल्फ अटेस्टेड ना भी हैं तो बाई the way भूल जाएं तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपका वहाँ आप कर लोगे, अपने साइन करने होते हैं खुद, पर करके ले जाइए, ज़्यादा बेहतर है। डॉक्यूमेंट में कौन से लेके जाऊँ, ओरिजिनल और फोटोकॉपी? देखिए योग्यता की बात करें तो ये वैकेंसी जो थी वो स्नातक स्तर की थी, तो आपको दसवीं, बारहवीं और आपकी स्नातक की मार्कशीट और बेटा आपका सर्टिफिकेट, ये दोनों चीज़ें तीनों क्लासेस की लेके जाएं। पूछेंगे कि मार्कशीट जी मैं तीनों साल की लेके जाऊं स्नातक की, बेटा तीनों साल की लेके जाएं। कई पूछेंगे जी मार्कशीट और सर्टिफिकेट हर जगह तो नहीं होता, कई बोर्ड मार्कशीट देते हैं, कई बोर्ड देते हैं मार्कशीट कम सर्टिफिकेट, एक ही डॉक्यूमेंट देते हैं, तो बेटा वो दोनों ही है आपकी, वही ले जाएं, जो है मतलब वो सारा लेके जाएं, आप छोड़े ना। इसके बाद कहा है date of birth. Date of birth में बेटा आपका उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद जिनका जन्म हुआ है उनके लिए कंपलसरी तौर पर जन्म प्रमाण पत्र मांगते हैं बहुत सारे विभाग, तो इसलिए ध्यान रखें, अगर आपके पास बर्थ सर्टिफिकेट है तो ज़रूर लेके जाएं, और अगर नहीं है तो दसवीं की सर्टिफिकेट से काम चला लेते हैं डिपार्टमेंट वाले, पर ध्यान रखें ये ज़रूरी है। आरक्षण की जहाँ तक बात है, जिन्होंने कोई कैटेगरी के तहत जिनका सिलेक्शन हुआ है यूआर वाले के छोड़कर, उनको एक डॉक्यूमेंट और ले जाना पड़ेगा, चाहे तो S C, S T, O B C, E W S या पर्सन विद डिसेबिलिटी, ठीक है। अब ये डॉक्यूमेंट भाई सेंटर से इशू हुआ हो या स्टेट वाला हो, आपका और किसी में कोई चक्कर नहीं पड़ता। चक्कर पड़ता है ओबीसी में, ईडब्ल्यूएस में, तो बेटा वहाँ पे क्योंकि ये सेंटर की वैकेंसी थी तो केंद्र वाला यानी सेंट्रल वाला ओबीसी या ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट लेके जाए, ठीक है, ताकि दिक्कत ना आए चलने ना चलने की। कब का हो बेटा, ये जो डॉक्यूमेंट हैं ये आपके फाइनेंशियल ईयर 2023-24 के हों तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, ज़्यादातर डिपार्टमेंट मांगते हैं ज़्यादा पुराना ना हो, एक अप्रैल 2023 से बाद में इश्यू हुआ हो, ठीक है।
ऐसा नहीं है कि किसी के पास एक अप्रैल 2023 से पुराना है तो मैं जाऊँ ही ना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन देने, ऐसा मत करना, चले ज़रूर जाना, कोशिश करो आपका इसी साल का हो 2023 का। एक आप आधार कार्ड लेके जाएं, पैन कार्ड लेके जाएं, दो अपनी फ़ोटो लेके जाएं। और एनओसी किसको लेके जानी है बेटा? एनओसी किसको लेके जानी है जो पहले से क्या बेटा बेटा गवर्नमेंट जॉब में है, तो उनको एनओसी अपने डिपार्टमेंट से लेके जानी है। अगर आपने डिटेल में भर दिया है तो वो ज़रूर मांगे वहाँ पे कि आपने भरा है कि आप गवर्नमेंट जॉब में हो, ठीक है। अच्छा, ये आपके डॉक्यूमेंट हो गए। अन्य डॉक्यूमेंट की मैं बात करूं बेटा तो देखो रिजल्ट आपका आया है तो रिजल्ट की आप कॉपी लेके जाएं, कोई दिक्कत ना हो, कोई कहीं आपका नाम नहीं है, कुछ नहीं है, कोई कोई समस्या आए ना। आप एडमिट कार्ड भी लेके जाएं। अंडरटेकिंग किस लिए ले जानी होती है बेटा? अगर आपके डॉक्यूमेंट्स में कोई त्रुटि है, कोई गलती है, दसवीं के डीएमसी में कुछ नाम है, आधार में कुछ नाम है, पापा के नाम के आगे कुछ लगा हुआ है, पीछे कुछ लगा, कुछ भी ऐसा कुछ है, आप एक एफिडेविट बनवा लें, एक अंडरटेकिंग जैसा, ठीक है। उस एफिडेविट में नोटरी से ये लिखवा लें कि जो जी मेरे पापा का नाम जो है इसमें मान लो पीछे शर्मा है और इसमें है नहीं, पर ये दोनों एक ही इंसान है, ये मेरे पापा ही हैं। ऐसा कुछ वो नोटरी वाले अच्छे से जानते हैं, आपको ज़्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं, उनको बताएं, वो फटाक से बना देंगे, मैंने बनवाया हुआ है ऐसा। ये चीज़ भी हो गई। कहाँ जाएं? स्थान बेटा मैं मेल की बात कर रहा हूँ यहाँ पे, स्थान आपका ईमेल में दिया हुआ है नासिक, ठीक है, मेल के लिए दो से तीन फरवरी दस बजे पहुँचना है, आपको एड्रेस उसमें दिया हुआ है, बाकी आप अपना चेक कर लेना। फीमेल का भी आता ही होगा, अन्य जो एग्ज़ाम है उनका भी बेटा आता ही होगा, वो अपना देख लें। एक चीज़ कहूँगा बेटा, EMRS भर्ती में अगर आपकी सिलेक्शन में आप कुछ पढ़े हैं नोटबुक से, नोटबुक प्लेटफॉर्म का अगर कोई योगदान रहा है बेटा, तो आप दो चीज़ करना। एक तो Google फॉर्म आपको इसी वीडियो के नीचे मिल जाएगा, वहाँ पे आप अपनी डिटेल भर दें। और एक बेटा व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक इसी वीडियो के नीचे मैं लगा रहा हूँ, उसको ज्वाइन कर लें। उससे क्या होगा बेटा कि एक तो हम टच में रहेंगे और हम एक मिलन समारोह करने का प्रोग्राम कर रहे हैं, क्योंकि ऑनलाइन में हम मिल नहीं पाते टीचर और स्टूडेंट, तो हम मिलें कम से कम, आप अपने टीचर को देख पाओ, हम अपने स्टूडेंट को देख पाओ कि जिनके कमेंट हम कमेंट बॉक्स में देखा करते थे नाम, वो असल में कैसे दिखते हैं जो सिलेक्ट हुए, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही बेटा। आपको अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिएगा, सारे बच्चों तक ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन पहुंच जाए तो इसके लिए बेटा आप वीडियो को शेयर कर सकते हैं। और Notebook Academy आपका अपना परिवार है, इससे आप सिलेक्ट हुए हैं, आप भी एक जिम्मेदार एक स्टूडेंट की तरह इस प्लेटफॉर्म को हमेशा आगे बढ़ाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, आप प्रमोट कीजिएगा ताकि हम और बेहतर प्रयास करके और भी ज़्यादा आप जैसे स्टूडेंट्स को आगे रोज़गार दिला पाएँ। अभी के लिए इतना ही। मैं मन्नू और बाकी टीम की तरफ से आप सभी को बधाई देता हूँ सिलेक्शन की। All the best.